बाद्र क्रिष्ण अस्टमी सख्या को जन्मे दिन हो आजब। द्वाराकामा चली रहेको हला जन्म महत्षब। मातक कुन्ति पनि क्रिष्ण को जन्म तेथी को खुबई आडमबर साथ पाला न गर्छिन। अक्षे पात्र मा भाती माती का मिष्टान बनायर काम्मेक बनमा पसुप पंची हरुमा समेत बितरन गरी दिये। कहीं कुने अतिथी आईपुगने हुनकी बनेर संध्यासम पर्खी रहे। कम्बू र जम्बू लाइक काक मा राखेर मिष्टान न खुआए। अब उनिहरु सोस्त चन, बड़े का चन, दोत बाहेक अरुकुरापनी खाना थाले का चन, उनिहरुले खाये पची अचानक याद आयो सक्खाको। चन्दन चर्जीत भायर बनमाला धाराण गरी, खुबई सुन्दर देखे का होलान उनि, मात पिताद देवकी, बसुदेव, उत्षा साथ मिठाय अरू, बितरन गरी रहे का होलान। आनन्त को उत्षब का बीच, कि हामरो याद आउदे वलारा सक्खालाई, कहां द्वारा का अधिपती, पुर्षत्तम, श्रीक्रिष्ण, और कहां राज्जिहेन, बनाबासी, पांडप, और उनिहरी की पत्नी, द्रोपदी। बनाबास का दिन हर मा बीच-बीच मा आयरा, हालचाल सुधेर जाने बचन दिये का थिए, बिदा को समय मा, तर खई, एक चोटी पनी दर्शन बायना उनको, सखा, तर आज तपाई को जन मा तिथी मा, बारम बार, तपाई को इस्मिती ले, एती अस्तिर कीना बनाई रहे च मेरा हाथली बनाएको भोजन ग्रहन करनामा, तपाईको जतिरुची थियो, तेत्तिके तपाईका निम्ती भोजन बनाउनामा, की काम स्रद्धा रहन्थेर मामा, काम्मेक बनमा, हामी आये देखी, कती-कती अतितिहरू समय असमय मा आयरे गा छन, अक्षे पात्रको गरूना अले अतितिहरू लाई, एतो चित आहार प्रदान सम्भब भाहिरे एचा, आज पनी कती अतितिहरू आयर गए तरमन अखायको छाईना, हिर्दये त्रिप्त भाहिके छाईना, एस्तो लाक्ष बित्रकसाईली भनिरे एको छा, अतितिह आउने चन, अतितिह आयरे एचन, तरमैले अजही भोजन गरेके छाईना, फालगुनी बन्चन, क्रिश्ना, अब अरु कती बिलम्ब गर छाउ, अब एती रातमा, अरु कुन अथिति आउलान, अब भोजन गर, तेन भरी परिश्रम गरेके छाउ, एस अरन्यमा, साधु सन्यासी, सबर पल्ली का आबाल, बृ क्रिश्ना, क्यो तपैन जन्चन होनना, मैले भानि, भाल्गुनी बन्चन, इसनि हाले, मेरा हात समाति, सखाली कि मलाई बंद, अदिक प्रेम गर थाउ, एही प्रच्न गरुमा तपैैन सगह, उत्तरोने छो, सखा, मेरा प्रिये बंद, फ्रिये होन, प्रिये तम होन, कुने संग्या, कुने साधशिमा, कुने पार्थी पतो लान मसगा छैना भालगोनेले मलाइग इसने पूरण द्रिष्टले हरते वने कृष्णा सखा परती तीम्पर प्रेम कारण मा उनी संग इर्षया गार दीना, इर्षया उन्च तीमी संग मलाई डर छाकी प्रेम को परकास्टा मां तिमी मलाई बने जितने छाओ औनी सक्खा का निम्ती मबंद ज्यादा तिमी प्रिये होने छाओ वाईले हासेर भने स्वामी तपयमा नाई मचु ममा तपयम हामी दोभे मद्धिये कोही पनी सक्खा का प्रिये हाऊं एसमा की फरक परचर नत्र एक जाना एदी अधिक प्रिये बन्चन भने लाब अरकोलाई होने गर छा एस्चोटी अब अरसिक्ता छोडेर उनले मलाई बोजन लीने अनुर्भोत गरे बोजन गर तथापी मनमा कोन्ठा थियो कहीं सक्खा आईपुगे भने फेरी की दिन उनलाई फालगुनेले अभय बनाए दिये बने आईपुगे भने पने आजको दिन की उनी भगे उने छन मा जो ग्रहन गर्चु पहिले तियो सक्खालाई ने अरपित गर्चु ते मिलाई पने ग्रहन गर्ण आगी सक्खालाई अरपित गर्चु तिये मिलाई पने ग्रहन गर्ण आगी सक्खालाई अरपित गर्चु तिये मिलाई पने ग्रहन गर्ण आगी सक्खालाई अरपित ग गार्नमा कोने आर्था छाईना मा पनी जान्दाचु। क्रिष्णा अरजन बिन्दा रूपदारी हुदाउदाउदाई पनी एकात्म होन अभिन्ना हिर्दाई होन। खुबई एतना पुर्भक परम स्रद्दा सहीत हिर्दाई मा कोमल ममाता को इस्परस दीगी पवित्र प्रेम को मधूरता मिलायर अब सिस्ट भोजन पसकी दिए भालगुनिक आगी। पहले क्रिष्णाले अर्पिद गरेर भोजन गरहन गरे उनली उचीष्ट गरहन गर्दा परम सांती प्राप्त भायमालाय अक्से पात्रलाय धोयर यथा इस्थानमा राखें क्रिष्णाको इस्मरन गरेर मा बिच्वनमा पसें। थाचाईन जागर थी आया या निंद्रामा महन बमसी सुर हिर्दैमे कतै सुने एके चड़मा अहा चंदन चर्चित पितांपर लगायर मसमक्से उभेहका चन क्रिष्णा दोबेहात अंजली बनायर मागीर एका चन बनचन सकी गलामा अ माप द्रिष्णा चा सुमधुर पा कास का कीट पतंग समेत कोही भोकार हादाईनन जम्बु एमाम कम्बु कीत जीवन दात्री ने भायकी चाओ तिम्र हिर्दैमा संजी बनी चा कल्याणी आज मेरो जनमा तिथीमा मेरो गलामा अम्रितक त्रिष्णा जागे को चा मेरो त्रिष्णा मेटाई दियर धन्ने गार मा रोमान्च मा लशित भायरा आयें मभित्र मैल एतिखेर एसोधा माताक अनभाब गरी रेगी थिंगे मक कुन क्रिष्णा या एसोधा देखें मेरा सारा द्वंद्वा समेटेरा बाल गोपल मसमक्ची उभियेगा चान मक मन्डल मा सारा विश्चुको पवित्रता सोभा मा इभायरा खेली रेगुछा मखन दही को चूर बाल क्रिष्णा रिपी गरी रेगा चान मलाई अम्रित का निम्ति मेरा बक्षी बाट अम्रित जरी रेचा अन्यास अंजली भरेरा क्रिष्णा अम्रित बान गरी रेचान मेरा संतान को रूप मा आये का चान क्रिष्णा इ दिये , किना सप्ण मा पने कृष्ना मा नेरा बरबारे रहेगी छुँँ बिभाल भायरबाने मानेले क्रिष्णा ऑईना मत मेरो सिशु लए बले रहे है की थिये मेरा पाच़जना पूत्र आये का थिये क्रिष्णा अम्रीत माघीब का थिये तंद्रा भरी आखामा क्रिष्णामा माँ आपनो संतान देखी रहे कि थीए सोपनामा नई बक्षेको अम्रीद संतान को मुख मा पोखी दियरा इरदे त्रिप्त भाय को थियो साचाई अम्रीदले मेरो बस्त्र नई भीजे को छ मेरो सपना सुनेर अर्जुन लेभाने तिमी वित्रकी उदार करुणामाई आमाले क्रिष्णाको रूपमा सार संसार का सीश्योहरूलाई अम्रीद दीर है कि थी नेंद्रामा पने संसार का भोकाशी शियो रोलाई अम्री दीराएके चाओ तिम्रों महांताग कुने तोलाना चाई ना। आमी माझा कुराकानी भाहिरेको थियो अचानक सखा साची देखा परे। बाहिर क्रिष्ण पक्षे अस्रम्बेको घना अंधकार भादर पक्षे को अभिराम बर्षा तर राची हिन बनबासी पांडबर को घूटी मा नेलो दिव सिखा जाई उपस्तित भाहिका चान परम पुरुष सखा क्रिष्ण। अर्जुनले बिश्मे पलक साथ रोमांचित भाहिरा भाने। सखा घोर दुर्दिनमा असमय द्वारा का छोडेर एस बानमा कसरी आई पिगन भायो। क्रिष्णाले मन्द मन्द मुस्काव दे भाने। जो एस तै दुर्दिनमा आमा को गर्भा छोडेर एस धरतीमा आयो। उसका निम्ती समय आसमय की होंचारा। उसका निम्ती की कुनै इस्तान अगम्मे होना सक्षारा। तर अचानक आगमन को उदेश्य की होला। द्वारा कामा सब्बाई कुसल मंगल छन। सुबद्र एबं पूत्र गण अनन्द मनाई छन्ता अर्जुनले सोधे। क्रिष्णले सांता सोर्म भाने सभी ठीके छन। तर मेरो आगमन को उदेश्य अरुनाई यही चा। अचानक क्रिष्णा को हात ली बनाएक भोजन को याद आयो। सोचें मेरो जन्मती थी हो। एसे ली भाती भाती को सुमदूर मिश्टान न बनाएकी होलेन। मनमा अधी लोब भायो। तेसे ली आये। दिनबरी क्रिष्णाली बनाएको भोजन के यादमा डूबी रहें, इसाई को यादमा मुन नखाई पनी बसी रहें, लागेव कसाईली प्रतिक्षा गरी रहें से मेरो जहरी बर्शाली ता क्ये गर्णा सक्सरा, इसकारण मुन आएं, एरना संपुर्णा भीजे को छो, सक्ख अब सक्खा का निम्ती की पस्की देऊमा, मैले भोजन गरे पची अक्षिया पात्र खाली भाई शगेगो थियो, मन भाईरे को थियो, मेरो मुट्व निकाले रा पस्की देऊमा नेर, तरह सक्खा भोजन चहीं काहा बाट तिम्र अगी पस्की देऊमा छे, अर्जुन को किना खाना बसीमा, दिन्भारी उपवास कोता बानी ने बसी सकेगोचा मलाई, तिस्सी पनी कही चेण, सुथिक बाई की बिग्रानी थियो, मेरो हातले बनायेको भोजन, खाना एती टाला बाट आयेका चान, अब क्ये दियर संतुष्ट पारू अर्जुन को बस्तर पहीरियेरा ठिक उनी जस्तेई देखी रहेगाचान सखा, दिब्बे आसनमा बसेरा अंजान जाई भनी रहेगाचान, सकी बिलंब नगारा मा अबा अरुसान सकतीना बोखले मेरो प्राण निश्की रहेगोचा, मेरो नेत्र दोयमा आशु उर्ली रहे क्योकि शादरन सौजन्य को कुरा होरा, तिसे पनी सखा जान्दा छनकी अक्षिय पात्र खाली भाये, पची एक के सेनी अन्ना पूर्णा रहाँ दिनन, जानी जानी उनी मलाई असा मन्जस्मा पाड़ा चाहन चन उनकाई इच्छी आब, भाल्गुनी मेरो मन को दसा क्ये इस संचार मां केही पानी घटना संबब चाहरा, शाखाली अर्जुन को कुरा में ध्याने दियानन, मतरभ हेरेर भन्ना लागे, अलिकति पानी बोजन राखे नव, सुचे को थिवें की जानमे दिन मां केही तर राखे दियाव, सबै आभै मात्रा खाईपी सुत्याव मेरो मनले यो मानना सकी राएको छाई न, माले अभिमान गारेरा भने, हो, अति थिले खुआवना सकी न बाने अभिशाप दिन छन, मलाई पनी दिनोष, मलाई अभिशाप, आधर ग्रहान गरनेचु, जसको जीबनने अभिशापता चा, उसलाई अभिशाप को किये डर, अपनो हात मा लिए, रिस उठीरेग थियो, आपनो हात लानी रालों, जस्तो लागेर आयो, तेसे वेला अर्जुनले कान मा सुष्तरी बाने, हेरन देव सखालाई, आपनो हात, उनको गणाना अतिन्त सही उन्छ, फेर तिमरा हात हेरदै अरदै, आपनो भोग प्यासने बि मेरो हात सखाको हात मा छ, आउला हारू एके गरदै, हेर दैचन, देखें, कुने अन्नक का कान मेरो आउला का अगर भाग मा लागे को छ, क्लान्ती को कारण हतार हात धोहे की थिये, अन्नक कान सुकी शके को छ, जुटो हात सखाको हात मा भयकाले, संकोच बस मैले, आपनो हा मलाई पाप मां डुबावन लागे का छन तर कहां तेस्तो भायर मैले कही बन्नो अगेने परम त्रिप्ती मां सखा आपनो पेट मसारी रहे का थिये आसेरे बने अहो सखे तिमरो आतले बने को एक कोण भोजन पने एती गुरु भोजन अधिक खायको भाय ता अजिर न उने थियो राये चा रम्रु भाय तनना भोजन समाप्त भाय पाई पाची आये चुमा मौ अपनो औ साबादानी में अफेलाई दिकारी रहेगी थीएं। उता सखाले त्रिप्ती बस डकार नीदै मेरो भोजन को प्रशम सगरी रहेगा थीए। मौ इस्तम्बीत उनको एस अल्लवकिक सकती को बारे मा सोची रहेगी थीए। मेरो पाप पुन्ने धर्मा धर्मा को विचार सब्बाई उनको अगी तमीलू भाईरे गो थीए। हमिलाई बिश्राम लिनू बानेर स्वेम पने बिश्राम लिना लागे। प्रभात पूर्वाने बिदा लिए उनले। शखा को एस नाटे की प्रवेश्र प्रस्थान को रहस्य भोली पल्टाने जानना सकीयो। देवर्शी नारद आये का थिए। सखा को बंदु बच्चला को मुरी मुरी प्रस्थाम्च गरे। बंदु लाई दुर्वाश को प्रमस्थाप देखी बचाउन का निम्ठी। सखा को और बर्शाती रातमा अगयम्मे तेस अरण्यमा आये का थिए। एबम मेरो दुर्वाशा उसको अनुर्वाशा उसको अनुर्वध मा दस जार सिस्य अरुलाई लियर ये जो आधा रातमा कामेक बन आय प्रिगे का थिए। प्रभात बंदा पहिले अक्षे पात्र खाली रहंचा बंदे कुरा दुर्वाशा जान्दा थे। तथापी उनी पांडपर अन्ना पूर्णा रहन नाय ते तिखेर अथा एह समय दुर्वाशा का अभिशाब का निम्ती उप्रिक्त होनी सा। तर विपत बंदु क्रिष्ण जसका सखा हुन। उनियरोले दुर्वाशा का अभिशाब बाट किना जलनु परनी हुन थेर। मेरो नागमा अणकियको अन प्रिष्ण मा भाय भोजन। इस सब क्रिष्ण के माया हो पांडव हरुले यो बुझे। दुर्वाशा आपना सिस्ची हरुलाई लिए लज्जामा भरियर चुपचाप भर्गयर गए। नारत बाट इस सब सुनेरा मा अतिन्त भाव भीहर भायें पुलाकित भायें क्रिष्ण ले मेरो उच्छिस्ट खायरा मलाई पापीनी बनाए पनी मेरा पतिहरु ब्रह्मा स्व्राब बाट बाचे मन अनायस क्रिष्ण को चरणमा नतम मस्तक भाय। कपज कुंडल धारी कार्णा को प्रतिग्याश अर्जुनलाई निहात बनावनेशु। अर्जुन बाध का निम्ती नहीं मेरो जन्मा भायको हो। स्वेम भगवानले पनी उसलाई मदेखी बचाउन सक्नी चाईनान। भगवानले एदी सबैगार्न सक्नी भाये मानिसलाई एदी अंगा प्रत्याँगा मस्तिषका अधिकिना दियेका होंधे। बेर कर्णा को प्रतिग्या बजर जाई चाराई तरफा आर्य बर्तमा भायलियो। माता कुंती दुखामा मलीन भैन। उनको कातार बिलाब क्रिष्ण को कानमा पानी पुगयो। क्रिष्ण सम्मा कसाई को पनी दुखा पुगयों पची चिन्ता को कुरे रहा दाईना। महार कुरामा उनी माथी नई शुडेर बसी की थिये। बनबासी पाचाई पान्डप पनी कर्णा को प्रतिग्या को कारण बिमर्श अनुभाव गरी रहा थिये। अचानक देवर्शी नारातले खाबर दिये कि कर्णा अब कवज कुंडले युक्त चाईनन अथा अर्जुनको हैन बरु कर्णा को जीवन अशुरक्षिछ अर्जुनका पिता इंद्र कर्णा को प्रतिग्या सुनेर ब्रामण भेश मा कर्णा कहा पुगी तथा दानमा पुठ चितले दान दिये अर्जुनको जीवन अब संकट हेन छाब नेरा जाने पची मा निस्चिन्त थिये तरह हिरदय के कुणे अज्यात को नामा कुणे करून सोर बजी रहे थियो कर्णा एदी अनात न भायको भाये उसको पित्री परिचे भायको भाये उसका पिताले पनी पुत्र रक्ष्या का निमती कहीने कही गरने थिये तरह वो बिचारा असा है थिये अनात थिये जानी जानी स्वेमलाई मृत्तु को मुकमा धकेली दिये का छन माता कुंतिलाई कती दुखा लागद हो, काणा उनका अती प्रिय धर्म पुत्र होन। नारातली भाने काणाले इंद्रबाट सत्रु घातीने एगहक ने प्राप्त गरेका छन। अथा काणाको बारेमा दुखको कुने कुरा छैन। मन फेरी पांडब हरुका निम्ती उद्रबाई उठियो, कस्तो अध्भूत होन्च मान छेको मन। कर्णा द्वारा अर्जुन बद को प्रतिग्या सुनेर, पति हरुका निम्ती दुष चिन्ता मा परे। फेरी कबज कुंडल दान को घटनाले मन कर्णा का निम्ती बेथा रशाहन भूतिले द्रबीत भायों। फेरी एकैचड मा कर्णा को सत्रु भातिनी सक्ती प्राप्तिक कुराली पुनहा पांडब हरुका निम्ती चिन्तित भाय उठें। चिन्ता रा द्वन्दो मा मा पिल्शी राइके थियें। शाखा एसे बिच आई पुगे माला देखे राभाने कसका निम्ती चिन्ति चण्ति चओ। कर्णा का निम्ती या अर्जुन का निम्ती। दुबे समान युद्धा होन सुर्वीर होन। एक जाना कुंती पुत्र होन बने अरको कुंती का धर्म पुत्र। मा जान्द चुकी कुंती को आखामा धर्म पुत्र कर्णा र स्वपुत्र अर्जुन समान छन। तिमी पने कि तेस्ते समद्रिष्ट ले हेर चाओ दुबैलाई अचानक कड़ाले दीर सका इस्तो रशिक्त गर्ने चान बनने मैले कहिले सोचिकी बने थियेना पहिला ता एक दमे अप्ठारमा पारेमा अनुफार रात भायो त्यो भाब पने सका अगी लुकेना फेरी आफाईलाई समाले सका मान्ची को मन काठ या डुंगाली बनेको तहु दैना नारी हिरदै सहजे कोमाल उँछ माता को मन वित्र जसका निम्ती एती ममातारा सहान वती उँछ उँँ कतिने ठूलो सत्रु किना नहोस उसको मृतुले उसलाई सुख दे दैना मृतु सायद सत्रु का निम्ती उचित दंड होई ना जन मा मृतु मान्ची को हातमा हुदाईना मान्चेले त्यो दैत्यो किन लिनो हात्मा हात्मा द्वैस भेद बिर्याक को समदान एदी मृतु भाय को भाय कारणा का निमती मेरा मन मा स्वानु भुति जागनू श्वाभावीक हो फेरी उसले सत्रु घातीनी सकती पाय को कुलामा अरजुन प्रती दुष चिंता मा पर्नू अज़ श्वाभावीक हो शखाले आशेरे भाने कारणाले कुने समय तिमिलाई नदी में डूपन देखी बचाय गथिये अथा उस प्रती तिम्रशाहनू भुति रहनू श्वाभावीक हो और कृति गयताले मैंचले पशु बनाय दीन चा जेवस अरजुन को चिंता नगर कारणाले ते सकती लाई केब एकपल्ट प्रेवगार्न सकने चान फेरी तियो सकती इंद्र कहाले जाने चा तियो एकपल्ट को अभसर मा पनी कारणा एदी लक्सि ब्राष्ट भाय भने क्रिष्ण को बांगिये को गलामा कूटीला आसो देखेर कही आसुस्त भाये सोचे क्रिष्णा उदा होदै अर्ज सर्प्मावने चु या छैन आवसेक्त परे भने आपनो जिबन को सट्टा करणा को रक्षय गरेर रिल्ण मुक्तवन चाहने चु जसको समक्षय मा रिल्णी चु मेरा पति उन्हें का सत्र होन यो सोचेर मन गलानीले भलेंचा क्रिष्णाले गहेरो द्रिष्टीले माला हेर अर्जुन प्रती बिपरित भावना को कारणले मात्र उनले कावर बरुसंगा हात मिलाएक होन अहंकार लाई पवरुस मानेर अपने मृत्तुलाई बलाई रहे चान कुने समय उन्हको जिबन या मृत्तु तिम्रो हात्मा सुम्पियो भने उनले मृत्तुने बरन गर्नारु चाने चान तिम्रो दया र अनकमपाला लत्याउनमा पने पसी हटने शायनुनोनी अहंकार नाई करणा को ठूलो सत्र हो रिंड भार अतिंत कष्ट दाई होन्छ अहंकारी पूरु समक्ष्य रिंड भार मृत्तु बंदा अधिक एंत्रना दायक होन्छ शोचें तेस दिन मा म पांडवर बीच सदा अस्तिनापुर को सिंगासन फिरता लिने चर्चा चली रहां थियो तर इदुष्टी रतेस चर्चामा भागली दैन थे उनको एस मौनात माधी मलाई रिस उट थियो सोचने जसको अधुर दर्शीताको कारण अर्जुन भेम नकुल सहदेव आधी रा दुरुपत नन्दी नी इसरी राज्ची बाट बिचिन नभायरा बनमा गोमी रहे चाँ उने नहीं एस अन्यायको प्रतिकार माधी कही सोस्ताई नन छेमासिल हिरदै इसर को भासस्तान होंच तर सत्रु र पापिला छेमा गर्नों च्वेत्रिय धर्म होई न के बला । बृधुता र उग्राता देखावनी मानीश शू पुरुष हो न शक्ते न पुरुष्ली जहां आवसेकता परछ बृधुता र जहां आवसेकता परऊ तेहां उग्रा हो नहीं परछ मेरो मुख बाटेस्त विचार सुनी पची सान्त भावमा भन्नी गर्थे दुष्टीर भारत पम्सको बिनास को समय आई सक्यो दूरेधन राज पदमा छा तरा कसेले छेमागा न सक्ते न उहू राज स्वेम ले एदी छेमाला आस्त्रे दिन सक्ते न भाने उस्वेम अच्यम्मे अवरात रद्धूर चार मा लिपता हुँँच उसको कारण देश्टर जाती दुबै बिनास को संगार मा पुगदाच अतहा मैले छेमागो सहरा लिएकुचु भाहिंग्सा शत्यलाई आस्त भलप्राप्त गर देईना एसकारन आमले सांत चीत भाहिरा भाग्य परिवर्तन का सुबा समय सम्मा प्रतिक्ष्या गर्नु पर्ने चा बनबास आरंब हुने बित्तिके अस्त्यानपुर माथी कब्जा गर्ने कुरा माथी कीना बिचार गर्नु छुन्ड भाहिर बंथिमा क इन्ता नगरे पची पांडपर्को रक्षेक कसरी भनेश इदुस्टिर अज सांत भाहिर बंथे धर्म रक्षेती रक्षेता हम अर्थाद धर्म संग बसेव भने धर्मले ने तिमीले रक्षे गर्चा अद हा धर्मलाई कुणे पने एस्तितितेमा मत्याग न सकतीना तिमी बिदुशी हाँ धर्म रक्षेक महत्वत्य मिले भन्दा बढ़ी अर कसले बुझन सकलान। मत्चित्द दुखाउंदाई असरुपुन भाई पन्थे सका साक्षी चान। ती धर्म राजले आवसेक्ता परे भने चाराई भाई हरु रापनी पत्निलाई पनी छोड़ी दिना सक्षान। तर धर्म ले उनको रक्षे कसरी गर्षा। एसको जोलन्त उधारन कुरू सभामा मप्रती लांछाना। आमरो बनाभास कर्णाद्वारा अर्जुन बद का निम्ती सत्र गाती नी सकती प्राप्तगर्न हो। पांडा भरुले इस सभाई बीज कसरी जीवने ये कुराले पनी कहिले बीचलीत बनावदैना धर्मराजलाई। क्रिष्ण समक्चे ये सरी बाद पिवाद भाहिर आईको थियो कि गुरुदेव क्रिष्णा द्वाईपाईन आई पुगे मलाई धायरे बधायरा भने स्वरी क्रिष्णा। पत्निको रूपमा पंचपतिको जये पराजये जीवन मरण को कुरामा थी द्वन्द्व एबाम दुखा अनभवगानु श्वाभाववी खो। एदुष्टिरले सब्वाई सुनेर पनी अब बिचलीत रहनु पनी उत्तिकै श्वाभावी खो। फेरी पनी तीमेर को दोस्चिन्ता हटाउना का निमित्त म इहां आयको हो। करणा जस्ता सुर्भीर संगा लड़ना का निमती पान्डा परु संगा एथिस्ट अस्त्र संच्त्र नभववएको बारेमा चिन्तित बन्न पनी श्वाभावी खो। अतहा म एदुष्टिर लाई स्रुति स्प्रिति बिद्या सिखाउने छो। उनले फेरी यो अर्जुन लाई सिखाउने छन। अर्जुन ले इस बिद्याकब बल्द्वारा, इंद्र, महादेब, एम, बरुन रा कुभेर लाई प्रसन्न गराई दिव्यास्त्र प्राप्त गरना शकने छन। आगने सास्त्र बिद्या प्राप्ति पछी अर्जुल्लाई करणा को सत्र घाती निसांगा डरावनी कुनै प्रयोजन छाईना। छोरी किती मी एसकुराम सहमाच्छाव मैले चुपचाव सिरहल्लायरा सहमाची जनाय। स्रिक्रिष्ण देवर्शी नारदर बेदव्यास बिद्यदान गरेरा फार्खे। फाल्गुनी बिदा लीरे चन। गांडीब अनी अक्षे तूनेर का निम्ती गरिराज हिमालाय तरफ गई रेचन। कठोर साधान गारेरा दिव्यास्त्र प्राप्त गार्ना का निम्ती सबै भायरुले प्रसन्नता का साथ बिदा दीरे चन। मेरो बन्मा प्रस्न उड़च एती जना भायरु रहदा रहदै अर्जुन माथी कठोर साधार का भार कीन धो परियो। इंद्र, महादेव, एम, बरुन, कुबेर, आधी पंच देवसंगा बिभिन्न सक्ति साले दिव्यास्त्र प्राप्त गर्नी दाइत्त्यों के एकेकवटा गरेरा भाग लगावन सकीने थिये नरा। फालगुने बीर चन निष्टा बान चन अनि सक्ति साले चन। तब के उनिक कुणे सुखका अधिकारी चाई नन। जिबनको आधा भाग बनबास्मा काटियो। त्याहां बाटा पनी फेडी कठोर साधानामा सोचेके थिये कही बर्ष बनमा उनको समेप्पे पावनेशो। तिनेहरू सबे मध्य फालगुने नेता अधिक कभी प्राण चन अधिक भाभुक्षन। जबतीनी हिमालाय तर्फ जानेचन तब अरन्य बास्क असली कस्ट अरंब होनेच मेरा निम्ती। बारंबार मेरो अति प्रिय पुरुसलाई टाड लगी दिनमा ये प्रकृतिले बनी किया अनंद पावध हो। मलाय कस्ट दिनमा मेरो पती प्रेम्मा ब्यागात द्रिष्टी गर्नमा नेती कते निष्टूर बन्द छा। अर्जुनलाई तर मेरो द्रिष्टी पाथ बाट टाड गरी दिये पनी उनियो हिर्दयको अक्रबाट कहिले ओजेल होने चायनन। सायद योकुरा अद्रिष्ट जान्दैनान जान्निभाय इस्तो निष्टूर्त सायद गर्ने थियेनन इस सब सोच्ता हिर्दयनाई कापियर आउँछ। फाल्गुनिलाई स्तिर चित्तले प्रसन्न बदनले बिदा दिनुछा। अजोनी अभिवान गरेरा हिमालाई तर्फ गायका होई नन। अभिलास लीर गई देचन। मैली सोधे कोईली सम्माम फर्खन होनेशा। तर अगिल्लो चोटित जान्द थे बार बर्ष सम्मा पर्खनु पर्नेशा। तर अबत फर्खने कुने समय सिमा छाईना। भाल्गुनेले सान्त सर्मा बने। एक बर्ष को अग्यात बास बंदा पहिला ता अवस्य नै। साधानार सिद्धिक बारेमा पहिली बाटाने की बनना सकिन छार। तप फेरी। पाँच देवतार को कुरा हो, पाँच बर्ष बंदा पहिला फर्कनु संभव छाईना। तेस बंदा पची को कुरा भन्दा गारो छा। तिमें किना चिन्त गरी रहे छो, मा छाईना मने पनी अन्ने चार पती हरुत छन। इस समय उन्हेरू बनबाशी बायकाली सारा जन्जालर बाट मक्त छन। उन्हेरु संभव बनको जहराना जाई, निर्भाद सुख मा तिम्रु समय काटीने चा। अधा तिम्रा विशेमा मलेकुने चिन्ता चाईना, आजा सोच्छु मा एकले संगा तिम्रु विभाव भायका भाय कती कस्टमा परने थेयो। पांडग परिबार मा इस्तु लाम समय लागने कठीन काम मैलेने गर्नु पर्छ। तिम्रु सुख संगा रहे भने मेरो साधानमा पने एका ग्रता आवने चा। मा सुख संगा रहने छू, अर्जुनको बिरहको दुख चारपतियरको समसर्गामा भोलने छू, निर्भाद जरणा जाई, सुख संगा समय काटने छू, इस्तो विचार कसरी आयो अर्जुनमा, एसे कुरागा निम्ती अरु दुख लागेरा आयो, मेरो फ्राण को देवता कसरी समझाँ की, उनको फ्रामित्य को जुन विशेषता मेरा निम्ती चा, त्यो अन्य चार भन्दा बेकलाई छू, इस संचार मा कसली कसको मनको कुरा बुजदो रहे छार, मेरो मनको पिडा अर्जुनले बुजदैनान, एस कुराम अफसोस माननु शिबाय, मसंग अरु हरपल समेप मा चाहांचू, उनलाई बिधाता बारम मार माबाट टाला लगी दिन चन, कृष्णा को उपस्थितिमा बैस देवले, जो निर्देश देगा थिये, तेसला सीर जोकाये र, क्रहण गर्नु सिबाय, अरु की उपाये थिये र, बिभाया पची, कदम कदम मा संग गर्श गर्नु परे, पति अरु को सुरक्षा का निम्ती, चिन्ता गर्दा गर्दा कती समय अरु बिते रगाये, अब फेरी अर्जुन का निम्ती कती-कती राध हरु काटनु परने चा, सोचिके थिये, पति अरु को सात्मा बनबास को कष्ट कम होने चा, तर आज लेर भरके पासे तिमी बनने चाओ अस्तिनापुरीकी राजरानी करणा को अंकार चूर हुने चा करणा बद गारेरा तिमरो अपमान को प्रतिशुद अले नेचु कवर भरको सारा काममा सडेंत्र गार्ने बेक्ति हुन सकुनी तर मुख्य परामर्श दात्यक हो करणा तिमी निस्चिन्थ बाशा मेरो बदगर्णमान्दा पहिले करणा जीवित रहने छाईना। करणा बद निस्चिन्थ छाँ ओमा जान्दाशू करणा बद का निम्ती जन यजन हरू बने देशान तीशाफल होने छान। यसद्वारा नहीं धर्मको पने जाये उने छा। तोई पेनी कहणा बद हुने कुराले हिर्दैमा हल्चल मचीन छा, माता कुंतिक हिर्दैमा कहणा प्रति गहीरो ममताले सायद मलाई प्रभावित गरेको छा, सबे कुरा उनाई अद्रिष्ट माथी छोड़ी दिंगे, आस्तै आस्तै पतिला बिदा दिंगे, बिदाको बेलाम नारी सुलब समसाय प्रकट गरेर भने, सुने के छो देवता अरुबाटा बर पावनक नेदी सुर्ग सम्म जान्नु पर्नी छा, त्यहां रम्भा उर्भाशी मेनाका आदी अनन्त येववाना अरुपशी अप्सार अरु छन, येटो अला है पहिलु जस्त ब्रह्म चरिया नराखनो, पहिलाको बनवासको पुरा नाई, अरकै थियो, अब एवटा ठूलो लक्षी लेरा गईरनु भाईको छा, कामानाले मानिसला छेनी सुखा दिन च, तरा लक्षे इस्तल सम्मा पुर्यां दैना, अर्जुल्ली रसिक्त साद भने, कीना रुपशी अप्सारोर प् अर्जुल्ली रसिक्तामा क्रोध उठियो, जलीरेको द्रिष्टिली पतिलाई, हिर्दै भने, स्वची किछू, अब अप्सार अर्शंग सम्मसर्गा को खबर प्राण दिनेचू, अगिले चोटी देखन भाईको च, मा जान्दाचू क्रिष्णा, अद्रिष्टामा पति घर्बार कसे को पने सहजोँ धैना तरह आसुभी दा तमयलाईने उनेचू, पहलीको पालमा जसलाई प्रेम गर्नावाई, उशलाई पवरुषको बहानमा बीभाद गर्नावाई, तरह अफसार हरको प्रेम जालमा पहर्नाई भने त graffiti बीभाद को प्रस्ने उढ़ताईना क इर्श्यातूर नारी प्राण उर्दो मुख भायो तेस इस पर साले। मेरो अखी बाट अर्जुन हिन एस अरन्य जीमनमा। तिर्था यात्रकनिमती मन ब्यकुल भायरे को थियो। सोची रहे के थिये कि तिर्था यात्रकनिमती एदुस्तिर संगा कईयों चटी अनरोद गरी पची राजी भायोनी। बीच बीच मा तिर्था ब्रह्मन गर्दाई जान्दा रिशिय अरुबाट अर्जुन को खबर पाउं थे। अर्जुन हिमालाईमा साधाना गरी रेका छन। उनको उसलताको समचार पाउंदा ब्यकुलता अच्च बड़ेर जान्थियो। हिमालाईको निकटस्त दुर्गम बनमा पहिली तपास्य गरे उनली। फेरी बिरत्तोक परदर्शन गरेरा बीर फालगुनेले भगवान सीबाबाट पासुपत सास्त्र प्राप्त गरे। सुने रहमी सब्बै उत्फुल्ल वायों। फेरी एमा बाट, दंडास्त्र, बरुन बाट, बरुन पास, कुबेर बाट, अंतर धानकारी, ओज, तेज, अने द्वितिकर, प्रश्वापन, अस्त्र निकी कम अबदी भित्र नैं, प्राप्त गरेका खबर पायों। लाग्तियों, अब अर्जुन चाणी भर्काने छन, पिता इंद्र बाट, दे ब्यास्त्र पाउनामा त्यति धिलो हुने छाईन, प्रति दिन, प्रति पल, मा उनको स्वागत को प्रतिक्ष्यामा रहां थे, जागरात राद बिताउं थे, लाग्तियों, उनी अब तुरुन समय तिमी बाटा टाणा बसन सकती न, मलाई, न राज्य चाहेंच, न धन दोलब, तिमी केबल, मसंगा बसा, मेर छाउमा बसा, बीरहमाना जीबन को एती भाग बितियो, अब बाचे का नै, कती होलां रा, समय का अंक्षा हरू, कम से कम, इस अंतिमी सामात तिमी मसंगा बसा भीम मेरो बिवलताम असंतुष्ट उन्थे, मलाई समय राबन थे, जतीने बीदुशी भाईपनी, नारी आखिर, नारी ने हुन्थे, फालगु निलाई, आचाल मा राखेर बादेव भने, तिमरो अपमान को प्रतिशुद, कसरी ली न सकिन चा, अन्यायर अधर माला कसरी म याद आउंथियो, तियो चरमा लांचाना को घटाना, मा फेरी उही पिडामाएं द्वाईश्मा फर्गान थे, भन्ते सत्ते सत्ते त्री बार सत्ते, अब अर्जुनको याद मा रुएर, नुको साधनमा बादा पुल्याउंदीन, नकुल मेरो बिरहलाई, जिस क्याउं थ सहदे बन्थे भायो अब नकुल पुगियो, एगेसे ने ठीक समय में ठीक करते बिगर छे, प्रति दिन ब्राता इदुष्टीर को मानमा प्रतिसोद को आगो उकासी दिन छे, रत्तेस्मा घिव हाली दिन छे, नत्र ब्राता को चाई, अहिंग्शार छेमा का अबर्तारली क छेमासील जती प्रति सोद परायना पनी तेती ने समय हेरेर कार्य गर छे, एज समय बिरहार इत्युको बढ़न गरेरा काब्बे रचाना रस्न शिबाय उसको अरू कही काम छाईना, ओ काब्बे ने रची रेके छे, हेजव आजा, फालगुने फरकादा कहीत उपार दीनु साचे हो, एस बीच बिरहार इत्यु नामा काब्बे पुरा गरेके थिये, मैले, ये कुरा सबे भाई अरूलाई था भाई सके को थियो, थत्त, कि सोचत होन एन हरू, शारलमान भीमता काब्बे को कुरा सुन्ना साथ चीली न लागे, पांचाली मा पने एडिम्बा कहा जान मेरा बारे मा पने जबसम्म एक काब्बे लेखती नव, तबसम्म फार्क ने चाईन, मगलाई पची मवाट मुक्ति पायरा चाईन को सास भ्यार ने चाओ, या काब्बे ने लेखने चाओ, नकुला आशे रा तेस काब्बे को नाम होने चा, द्रोपदी बिलाप, अथबा तिम्रो बिरहामा उकासरी बिश्चिप्त होने चे, तेह लेखी ने चाओ ला, बिम्खुसी होताई बांथे, ठीक्षा मेरो बिरहामा द्रोपदी को बिलाप गगान पावन चीरे रा तेह बिलाप मसमा आईपुगने चा, अने तेह बिलाप सुने रहेडिम्बाले, इस्तु प्रकारले इरिश्यामा भरी रा बिलाप गर्ने चेकी, ती सब्दा हरुले अस्तिनापूर्मा दिर्विधान धारी डरावने चान, उसले समझाने चा, उसे बिलाप मद्धे भीम्ले ने सर्बाती खुला मन्डिस चाहांचन, इच्चे भायर पने आमी द्रपती बात जबर जस्ती प्रेम्ले न सकते नौं, तर भीम्ले जब जब चाहांचन द्रपती मा एवड़ा हल्चल मचाय दिन्छन, आमरो दामपत्यको बार्षीक सर्थ हुना पनि भीम द्रोपती माथी कम अन्याय गरदैनन तर पनि एसकुरा का निम्ती छुग्द नभई उसको सब्बंद आस्तार भरुषा भीम प्रतिने हुँचा किये चुठो बली रहे चुम्मा सबी भायर मिलेर मतर पेयर चन ओठ दबायर रहास्ते नकुल्डे मेरु बिरह बेद अर्जुन नागराज छोड़ेर गई सेके काचन त्यहां जबसम्मा बसे शांति संगा बसे अब कहाँ चान कसली बतावन सकते ना प्रतिक्षा को अबदी बढ़दै जाँदै थियो बैकुल्ता अब उतकंटा बनी दै जाँदै थियो मामात्र होईना इदुसिर साइद सब अर्जुन को समाचार पाउना का निम्ती अधिरता साथ प्रतिक्ष्या गरी रहेका थिये कुसली सुनावनी हमिलाई अर्जुन को हालखबर इस सुर प्रेरीत चाई तेस दिन अपर अन्नामा लोमस मुनी आयरा कुट्टी को द्वार्म उभिए अर्जुन को समाचार प्राप्त भायोनी बाटा मेरो अवस्ता देखेरा भने देविद्रोपदी चिन्ता छोड़िदेव तिम्रा योग्यपती हिमालाई मा अपनो कारी समाप्त गरेर अब सुर्गमा परम आनन्द साथ शान कौवर भरुको दमन गर्ना का निम्ती अनेक अस्त्र शास्त्र जोटाउनामा लागे काचान उनको कारी समाप्त होने लागे कुछा उस भाई अरजुन स्वर्गमा कीन अलजर भाशे काचान मैले ब्याकूल स्वर्गमा सोधे लोमस मनीले सांत एभम उदार भापमा भाने एती दिन हरु पची पूत्र लाई अभूसंगा पाये काचान इंद्र देवले जिबन भरी उनी उनका पूत्र अरेन्ने बास रा दर पूगे काचान स्वर्गा राज्जीमा अथा हो देवराज ले उनलाई केही दिन तेहां बस्तेर विश्रामगार्नाक निम्ती अनुरोद गारे काचान पिता को अनुरोद माने अरजुन लेपनी अमरावतीमा इंद्रको सबा देखेर अरजुन अचमभित भाई गंधर भा अरुको सामगान रंभा मेनाका सुर्ण प्रभा उर्भसी चित्रसेन कुम्भयोनी बर्विनी मित्रकेशी चित्रलिखा पद्मयोनी आदी अननत योबना अपसार अरुको नृत्य गेत मा महित्भाई विफल अवस्तामा छनुन पिता इंद्रको परमार्श अनुसार गंधर नृतवराज चित्रसेन मार्ट ग्र्तय गीत बाध्य आदीको बेक्चा लीरेगा चनुसिच्छा समापता उना साथ फरकाने चनुसार परकान्द तिहामार्ट बज्र असनी आदी प्राप्तगरेर आवने चनुनेकुराईको चिंतानना गर अर्जुन को कुशल बार्ता पायर केही धाणस पायें तर उनी सुर्ग मा छन ती रंभा, मिनका, उर्वाशी, चित्रा लेखा अरुसंगा बिलास मा छन माले फेरी एंद्राना हुना लागयो मेरा पतिलाइ उनिहरुले संगीत र नृते को बहानामा भग बिलास मा अलजाई दिने छन अब फेरी आसंकामा भरी यहमा किन इनिहर को बमस नास नहुसर सोचन लागें कहां उनी सत्रु नास के निम्ति अस्त्रा शस्त्रा प्राप्त गर्न गयेगा का फिरी नृते गीत को सिच्चा ले रेका छन सुरुग को सुखा छोड़े रहा पनी कोई फरकान छा कि ये दिवत क्रिडा को समयमा भाय को मेरो अपमान को कुरा इस्मरण रहे को वला रहा उनमा उनका दाज भाय अरू रह इस्त्री ग्रियाहीन भायरा समय बिताय रेका छन और याद रहे को वलार अपनो विचार मा मगन भायर भासे की थिए अपने दुखा मा पिल्षी रहे की थिए कल्पाना को नेत्राले पति को सुरुग हेरदा हेरदाई नरक भासलाई श्रय गरी रहे की थिए मेरो उदास अनुभारला हेरेर सहदेव बोले ब्राता का निम्ती चिन्ता नगारा उने कुंती पुत्र फाल गुणे होन अपमान को ज्वालक कहीलेई पानी बोलने छाइनान अधरमको नास नगरी उनी सोरगमा पानी सांती संगा बसने छाइनान सहदेव को दरिली सोर सुने रा आसुको बाद भाद क्यो मैले आसुक बहाउं दै भाने कपाई ती महेनी नर्था की अरको कुरा जान्नों न एक्स्वेटी उन्यारको फांदामा पारे भाने तेहां बाट उद्दारों न कठीन वार्छा अर्जुन अस्त्र सस्त्र लीन गाएका हुन फेरी नुर्थे संगीत तरफा कशरीव जोगे अबा हामी भाय कहां फरकेर आवने कुरा किने याद रहेको छाइना उन्लाई सहदेवले ढाड़स दिये अर्जुन प्रती विश्वास अरावने ठीको आईना उनी कौसका सकावन जान्दा चाओ अर्जुन प्रती विश्वास अरावन को अर्थ हो कृष्ण माथी बाट विश्वास अरावनो अर्जुन ले अईली सम्मा जे गरे काछन आर्या बर्त को मंगल का निम्ती मात्रे गरे काछन समय आये बने नुर्ते गिएते सिच्यामा पने तेसे गरी मंगल सिद्धा होने चन कुने पने बिशेमा उस सिच्या महत कार्येमा लागना सक्ष अब येदी अर्जुन यहां फरकेर आये भने पने समे न पोगुंजल स्त्रेष्ट भराता अस्तिनापुर फरकेने साइडन चाहे जतीने सक्ति शालिया आमी किना नहाँ। तीर बर्चा बनबास्त भोगने पर्चा अतहा अर्जुन को प्रत्या बरतान को प्रशंगा मा उदिग्नावने आवसेक्ता ने किये छा। स्वर्गा मरहुन केही दिन आराम संगा। मा माउन थिये। कसरी समझावनों सहदेव लाखी अर्जुन को पाउसे बानाई मेरो कामा नहो। उनी बिना सबै कुरा अत्येंता सुन्य लागदाशा। फेरी पनी सहदेव को कुराले आसा बढ़े। अबस्य फर्गानेशन अर्जुन मामात्र होईना सुबद्रा पनीता प्रतिक्ष्यामा छे। फेरी सुबद्रत्र प्रिय साखा क्रिश्णा की प्यारी बहेने हो। मेरा निम्ती नवाय पनी सुबत्राक निम्ती ता अवस्य फर्कनेचन एई सोचेरा अतास मनलाई वरोशा दी रहे तर मान्चेक मन एती जिद्धी उन्चे कि सहचे क्या ही मनना तयार उन्दैना देन हर बिद्दै चन लोमस मुनी संग तरता ब्रहमानमा तरा रात भरी बेदानाको कारण निन्र लाग दैना अब अनिद्र बाट पनी थाकीत भायर तंद्राली घेर चा दू सपना हरू लहर लाट चन कहिले कुरू सभामा लांचाना रापमान को द्रिश्य ती ब्रग्रुपमा यादाउंचा कहिले बही राईको पानी बाट निकालेर अस्तिनापुर्मा सम्मान पुर्भक छोड़े गंधर बहरोलाई पानी पची छोडी रहेका अफसारा हरू बीच अर्जुन तेस्ते देखेका छन जस्तो गोपीने हरू बीच घेरियेका रशिक राज क्रिश्य निंद्रा भंगा होंचा हर शोपनको कुरा सोचेर फेरी दुख ले अरके प्रकारक बिभल बनाउंचा तर यो मेरो मन को दुख कसेले पानी भणना सकती न माया वा नित मिनी पानी यहां साहत मा छाइनन अतहा कभीता नै मेरो प्रिय सहचारी बने को छा हिर्दैक ब्यथालाई कभीतामा पकता केही सांतोना पांचुमा बर्ष माथी बर्ष बितेर जादै छन तर अर्जुन अजही झाल